प्रिय साथियों नमस्कार, Guruji RP Sheoran के चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हैं, Haryana Kaushal रोजगार निगम ने अपनी जो ये मुहिम चलाई है HKRN ने, अब ये लोग अपना जो मैसेज पहले भेज चुके थे उनके लिए ऑफर लेटर भेज रहे हैं। जी हाँ, अभी कुछ साथियों के पास ये आ चुके हैं, कुछ के पास अब रात को भी और अगले दिन भी ये आपके पास में आ सकते हैं। ये एक अच्छी खबर है और उस पर मेंशन भी किया हुआ है कि जब तक डिपार्टमेंट आपको चाहेगा रख सकते हैं और एक साल के बाद में आपको हटा भी सकते हैं। एक साथी के पास जो ये मैसेज अभी आया है उसमें लिखा है कि you can join your duty on 15/12/2022, अर्थात 15 जो ये तारीख अभी इस महीने की है उस तक आपको सबको ये ज्वाइन करवा देंगे, आप चिंता ना करें। द टर्म ऑफ डिप्लॉयमेंट, अगर आपको हटाया जाना है, period is as per required by the department, अगर डिपार्टमेंट चाहेगा आपको तो रख सकता है और अगर ना चाहे should not be more than 1 year, एक साल तक आप रह भी सकते हैं और हटाए भी जा सकते हैं। द बेसिक सैलरी जो है वो आपकी यहाँ मेंशन की गई है इक्कीस हज़ार छः सौ पिचहत्तर for a calendar month. Employer contribution for ये E S I, E P F and L W F जो ये भत्ते हैं shall be extra as applicable, वो आपके अलग से रहेंगे। तो मैं आपको बता दूं ये कार्रवाई जो है अभी शुरू हो चुकी है। आपके पास में जो इस प्रकार का मैसेज अभी दोबारा से आएगा कि you have been selected for a contractual job opportunity under Haryana Kaushal Rozgar Nigam, kindly click the link below to download the offer letter. तो आप जो है उसी प्रकार से ऑफर लेटर को इस लिंक पर जाकर के अपनी फैमिली आईडी भर के अपने नाम को क्लिक करके ओटीपी डाल करके आप ऑफर लेटर को प्राप्त कर सकते हैं। और जैसे ही उसमें जो मेंशन किया है उस स्थान पर आपको जाना है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से वो जो ऑफर लेटर है उसका आपको बताया जाएगा कि आपके स्कूल का नाम और डीडीओ वगैरह का नाम भी उस इस प्रकार से वहाँ मेंशन होगा। प्लेस ऑफ पोस्टिंग जैसे ये दिया गया है सिरसा, और जो आपका डीडीओ होगा उसका नाम होगा, उसी का फ़ोन नंबर दिया जाएगा और आपका जो गवर्नमेंट स्कूल है उसका नाम भी इसमें दिया जाएगा। तो आप उसी जगह पर जाएंगे, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स आपने सबमिट वहाँ किए थे वो सारे के सारे लेके जाने हैं और 4-5 या जितने भी हैं आप फ़ोटो लेके जाइए। मैं तो कहता हूँ कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी फ़ोटोकॉपी, ओरिजिनल फ़ोटो, सब चीज़ आपका एक बैग में हो और उचित समय पर जो है आप उनसे बात करके वहाँ पहुँच जाएंगे। उनके पास भी आपकी जो ये डिटेल है वो पहले से भेजी जा चुकी होगी, तो वो आपको कंफर्म भी करा देंगे। और जिस किसी के पास इस प्रकार का मैसेज आया है कि dear candidate your registration is incomplete और job advertisement you are requested to complete and submit your application, मतलब इससे आप परेशान ना हो। ये एक वैसे कंप्यूटर के द्वारा भेजा गया है कि अगर कुछ मिसिंग है तो आप कर लें, अगर नहीं मिसिंग है तो कोई बात नहीं। आप इसको ये ना माने कि जी मैंने तो भेजा था और लेकिन उसके बाद में जो है उन्होंने इस तरह का हमारे पास मैसेज सेंड कर दिया है, तो आपको घबराने की आवश्यकता है नहीं। जो भी आ, आपके पास में अगर नहीं आया है तो आ जाएगा, और जिसके पास में आ गया है वो आगे अपना जाने का प्रयत्न करें। और हाँ, आप जो है अपने सब्जेक्ट वाइज कमेंट अवश्य छोड़ दें, और उन्हीं कमेंट में जैसे अगर किसी ने कमेंट छोड़ा है हिंदी वाले सेक्शन में तो सारे हिंदी वाले में ही उसके नीचे अपनी बातें बताते जाएं कि मेरा सेंटर वहाँ आया है, ये मंगवाया गया है मुझसे। और अगर किसी का इंग्लिश का है तो वो इंग्लिश वाले में बताते जाएं, मैथ वाले मैथ वाले में ही कमेंट करते जाएं। इस प्रकार से सभी का सहयोग आपका हो जाएगा। और जो भाई वहाँ पर जा भी आए वो पुनः आकर के भी दूसरों की हेल्प के लिए उसमें मैसेज छोड़ सकता है कि भाई मैं गया था, मुझसे ये ये चीज़ें मांगी गई है और आप जो है ये चीज़ें लेकर के जाएं। तो इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें, कहीं ऐसा ना हो कि आ, हमारे किसी साथी का जो है कुछ छूट जाए, वो बड़ा गलत है। दूसरे का सहयोग करने पर ही भगवान आपका भी सहयोग करता है, यह बात हमें अवश्य याद रखनी चाहिए। तो किसी भी प्रकार की चिंता ना करें, जिसके पास आ गया है मुबारक हो, नहीं आया है वेट करें। और अपना जो है और लेटेस्ट जानकारी के लिए आप चैनल तो सब्सक्राइब कर ही लें, नोटिफिकेशन ऑन करेंगे तो लेटेस्ट न्यूज़ आपके पास में पहुंच जाएगी। धन्यवाद।